स्वागत आप सबका वुमेन्स प्रीमियर लीग के मैच नंबर 12 के अंदर। याद करो जो सीजन का ओपनर मैच था, पहला मैच था, ये दोनों टीम्स के बीच में खेला गया था और वहां पर मुंबई इंडियंस ने बहुत बड़े अंतराल से जीत हासिल करी थी, 143 रन से मैच को जीता था। तो देखने लायक यहाँ पर रहेगा क्या गुजरात जायंट्स इस मैच में बदला ले पाती है, और यहाँ पर जिस जीत के रथ पे सवार मुंबई इंडियंस उनको लगभग रोकना असंभव सा हो गया है। तो मैच है यहाँ पर गुजरात जायंट्स बनाम मुंबई इंडियंस के बीच में, जो खेला जाएगा ब्रेबॉर्न स्टेडियम Mumbai पे। मैच टाइमिंग है शाम के साढ़े सात बजे। तो पॉइंट्स टेबल की यहाँ पर बात कर लेते हैं तो मुंबई इंडियंस सबसे टॉप पे, चार मैचेस खेले, चारों जीते हैं, पॉइंट्स इनके आठ है, नेट रन रेट तो भाई गजब का इनका 3.52। वही बात करते हैं जो इनकी अपोनेंट टीम है उनका क्या हाल है। पॉइंट्स टेबल के ऊपर चौथे स्थान पे, अभी भी प्लेऑफ्स की रेसेस के अंदर बनी हुई है। आरसीबी में आपको यहाँ पे बताना चाहूंगा बड़े ही दुखद समाचार के साथ कि आरसीबी की टीम प्लेऑफ से बाहर हो चुकी है सीजन के अंदर। हर एक टीम ने टोटल आठ मैच खेलने हैं, आरसीबी पांच खेल चुकी है और पांचों हारी है, अभी तक इनका जीत का खाता ही नहीं खुला है। गुजरात जायंट्स की बात करते हैं तो चार मैचेस खेला है, एक जीता है, तीन हारा है, नेट रन रेट थोड़ा सा इनका खराब है, माइनस के अंदर 3.40 है, मतलब बहुत खराब है, थोड़ा सा भी नहीं। तो देखते हैं यहाँ पर, क्योंकि मुंबई तो क्वालिफाई करेगी करेगी, दिल्ली भी आप मान के चलो क्वालिफाई करेगी। अब यहाँ पर जो तीसरी स्पॉट है ना, होता क्या है, पॉइंट टेबल के ऊपर जो सबसे टॉप पे फिनिश करती है सीधा फाइनल खेलेगी, और फिर यहाँ पर जो पॉइंट टेबल पे दूसरे और तीसरे स्थान पे होती है वो एलिमिनेटर फाइनल खेलने वाली है, उसमें जो जीतता फाइनल खेलेगा। तो यहाँ पर ये तीन टीम्स रेस में बनी हुई है, तीन टीम नहीं दो, यूपी और गुजरात जायंट्स, मतलब दिल्ली तो खेलेगी एलिमिनेटर फाइनल। चलते हैं फिर किसकी तरफ, टेलीग्राम से जुड़ जाओ, उसका फायदा क्या है, टेलीग्राम के ऊपर लाइनअप्स के बाद कोई भी फर्दर अपडेट्स आती है, यूट्यूब के ऊपर अपडेट देना मुश्किल होता है, तो कहां पे अपडेट दूंगा मैं, टेलीग्राम पे दूंगा। जुड़ना कैसा है, link of the Telegram channel मैंने आपको डिस्क्रिप्शन और कमेंट सेक्शन में दिया हुआ है। तो अब यहाँ पे Pitch Report के बारे में बात कर लेते हैं जो बहुत इंपॉर्टेंट रोल अदा करती है। इस वेन्यू के ऊपर अभी परसों के दिन ही मैच हुआ था यूपी का और मुंबई का, तारीख क्या थी, बारह मार्च थी। तो यहाँ का जो पिच है ये बहुत बढ़िया रहती है बैटर्स के लिए, रन्स बनते हैं यहाँ पर। पर अब जैसे जैसे आपको पता है ये वुमेन्स प्रीमियर लीग चलता जा रहा है ना, तो पिचेस थोड़ी थोड़ी स्लो होती जा रही है। आप खुद देखो पिछले मैच के अंदर स्पिनर्स को आठ विकेट मिले, पेसर को एक भी विकेट नहीं मिला लास्ट मैच के अंदर। इवन आप यहाँ पे सेकंड लास्ट मैच उठा के देख लो, उसमें भी स्पिनर्स को यहाँ पे आठ विकेट मिला था और पेसर्स को जीरो विकेट मिला था। तो देखने को मिला है कि यहाँ पे जो स्पिनर्स है वो गेम में आने लग गए हैं, ठीक है। तो ये चीज़ आपको ध्यान देनी है। इस वेन्यू पे प्रति ओवर साढ़े आठ के आसपास रन बन रहे हैं अब, और मुंबई इंडियंस का होम ग्राउंड है, जो यहाँ पे जनता मैच देखने आएगी वो एमआई को चेयर करेगी, मुंबई इंडियंस को 99%, एक परसेंट जनता गुजरात को चेयर करने आएगी यहाँ पे। अब देखो एमआई इस वेन्यू पर दो मैच के लिए दोनों जीती है, गुजरात जायंट्स इस वेन्यू पर एक मैच के लिए और एक जीती है। तो इस सीजन में अपने को पता लग जाएगा इस मैच के अंदर कि इस वेन्यू पे हार का स्वाद कौन चखेगा, क्योंकि ये दोनों टीम्स ने जब भी इस वेन्यू पे खेला तो सौ परसेंट इनका रिकॉर्ड रहा है। यहाँ पर आप देख सकते हो स्कोरिंग पैटर्न, जो लास्ट मैच था यूपी और Mumbai का, उसके अंदर यूपी पहले बैटिंग करती है, 160 का टारगेट देती है, फिर यहाँ पे Mumbai चेस करने आती है। इस टीम ने 15 बॉल रहते टारगेट चेस कर लिया, दो विकेट ही गवाया था मात्र, चार रन ज्यादा और बना लिया था इस टीम ने। फिर चलते हैं उससे पिछले मैच में 138 बना, जो टीम चेस करने आती है तेरह ओवर के अंदर टारगेट चेस हो जाता है 139 का। उससे पहले 201 बना, जो टीम चेस करने आती है 190 बना पाती है। उससे पहले 155 बना, जो टीम चेस करने आती है इजीली चेस कर जाती है। उससे प्रीवियस मैच में 223 बना, जो टीम चेस करने आती है 160 बना पाती है। इसका मतलब कि यहाँ पे स्कोर्स बन रहे हैं, पर अब धीरे धीरे स्कोर्स थोड़े कम होने लग गए हैं जैसे जैसे पिच यूज होती जा रही है। तो आप देखो यहाँ पर हुआ क्या है, लास्ट तेरह मैच के अंदर जो पेसर्स है तेज गेंदबाज है अट्ठावन विकेट निकाल चुके हैं। पहली बारी में 25 है, दूसरी पारी के अंदर 33 है। राइट आर्म पेसर्स का 47 है, लेफ्ट आर्म पेसर्स का यहाँ पे 11 विकेट है। अब स्पिनर्स की बात करते हैं, मैं थोड़ा साइड होता हूँ, तो स्पिनर्स ने यहाँ पे 77 विकेट निकाला है लास्ट तेरह मैचेस के अंदर, और पेसर का सिर्फ 58। आप सोचो पहली पारी के अंदर स्पिनर्स बहुत ज्यादा गेम में आता है, 53 विकेट है, दूसरी पारी के अंदर 24 विकेट है यहाँ पे। ऑफ स्पिनर्स का 43 मोस्ट इंपॉर्टेंट, लेग स्पिनर्स का 13, लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स स्पिनर्स का 21 विकेट है। अब आपको मैं पिच की फोटोज दिखाना चाहूंगा यहाँ पर, तो आप देख सकते हैं ऐसी पिचेस यहाँ पे दिखती है, हल्की सी पिच ड्राई होने लग गई है और ड्यू फैक्टर आता है यहाँ पे, तो आप देख सकते हो यहाँ पे किस तरह से चीज़ें चल रही है। बैटिंग में यहाँ पे बहुत ज़्यादा कुटाई होती है बॉलर्स की, और स्पिनर्स भी यहाँ पे थोड़े मार खाते हैं, पर विकेट्स हमेशा निकालते हैं, विकेट्स निकालते हैं, चीज़ आपको ध्यान रखनी है वुमन गेम्स के अंदर। ये अपना स्टेडियम है, कहाँ का, ब्रेबॉर्न स्टेडियम। ये आप सोलर पैनल देख सकते हो, स्टेडियम पे बहुत ज़्यादा लगी रहती है, ये देख सकते हो आप यहाँ पे। चलते हैं फिर न्यूज़ की तरफ, तो कोई बड़ी न्यूज़ आ नहीं रही है यहाँ पे। आ, आपको पता ही होगा जो लोरा वुल्फार्ट है वो रिप्लेस कर चुकी है बेथ मुनी को। दोनों टीम्स ने आपस में एक मैच खेला और एक का एक मैच Mumbai इंडियंस जीती है। लॉरा वुल्फार्ट ओपन करेंगे सोफिया डंकली के साथ, हरलीन देओल है, S Gardner, D Hemlata, Sushma Verma, Kim Garth, Sneha Rana, Tanuja Khawar, Mansi Joshi, Shabnam Shakil यहाँ पे आ सकती हैं। तो देखते हैं, मैं चाहता था कि दोनों ओपनर्स के लिए डंकली और लॉरा वुल्फार्ट, दोनों में कोई कमी नहीं है, बहुत अच्छा टॉप ऑर्डर होगा। हरलीन देओल, गार्डनर, चार टॉप बैटर जिन पे टीम रिलाई करेगी। डीएम लता भी अच्छे फॉर्म में चल रही है, किम गार्थ कुछ रन कर जाती है। ये टीम मेरे को बैलेंस लग रही है, बस बॉलिंग डिपार्टमेंट में दिक्कत आ सकती है। कैसे? तनुजा कन्वर से चार ओवर ले लो, स्नेहा राणा से चार ओवर ले लो आप, फिर यहाँ से किम गार्ड से चार ओवर, गार्डनर से चार ओवर, तो सोलह ओवर यहाँ पे हो जाते हैं। अब जो आपके यहाँ पर चार ओवर बचते हैं वो आप शबनम शाकिल से करा सकते हो और यहाँ पे मानसी जोशी से करा सकते हो। एस मेघना को फिर बेंच पे बैठना पड़ेगा। Mumbai इंडियंस की बात करते हैं, एली मैथ्यू जस्टिका भाटिया ओपन करेगी नेट ब्रेंट के साथ, हरमनप्रीत कौर, एमिलिया खैर, पूजा वस्त्राकर, ईशी वोंग, अमनजोत कौर, साइका इशाक, चिंतामणि कलिंता, हो मारिया काजी आपको यहाँ पे खेलती हुई दिखेंगी। अब देखते हैं पावर प्ले के अंदर टीम्स कैसा खेली है और डेथ में कैसा खेली है।
ये मैच किसके बीच में? ये मैच है आप देखोगे Mumbai और गुजरात जायंट्स के बीच में। गुजरात जायंट्स एक ऐसी टीम है जो पावर प्ले में सबसे ज़्यादा विकेट गंवाती है। चार मैचेस खेले हैं, 155 रन है 144 बॉल के अंदर, स्ट्राइक रेट भी बहुत कम 108 का, औसत 13 की है, 12 विकेट गंवा चुके हैं पावर प्ले के अंदर चार मैचेस के अंदर। Mumbai इंडियंस ने सिर्फ दो विकेट गंवाया पावर प्ले में, बहुत अच्छा खेल रही है, स्ट्राइक रेट भी 130 का है, औसत 93 की है। मिडल फेस की बात करते हैं, मिडल फेस मतलब ओवर सात से पंद्रह, इसमें क्या हुआ है, जो Mumbai की टीम है चार मैच में छः विकेट गंवा चुकी है, सबसे बढ़िया स्ट्राइक रेट है एक सौ छप्पन का, एवरेज 55 की। अब यहाँ पे बात करते हैं गुजरात जायंट्स की, चार मैच में दस विकेट गंवा चुकी है, औसत 23 का, स्ट्राइक रेट एक सौ छः का है। तो हर जगह Mumbai इंडियंस जीत रही है, मिडल फेस हो चाहे पावर प्ले फेस हो। अब बात करेंगे डेथ फेस की। Mumbai इंडियंस सबसे टॉप क्लास टीम है डेथ के अंदर, बिल्कुल विकेट थ्रो नहीं करती। आ, चार मैच खेले हैं, दो विकेट थ्रो करे अभी तक। पर गुजरात जायंट्स ने चार मैच में नौ विकेट थ्रो कर दिए डेथ के अंदर, पंद्रह की औसत है, स्ट्राइक रेट 146 का है। तो देखने लायक रहेगा इस मैच में कैसा प्रदर्शन देती है इनकी टीम। लॉरा वुलवार्ट की बात करते हैं, प्लेयर स्टैटिक्स का सेक्शन आ चुका है, इस वेन्यू पे इन्होंने नहीं खेला। टी ट्वेंटी करियर आप देख सकते हो उनका कैसा रहा है, वन थर्टी नाइन मैच, तीन हज़ार पच्चीस रन है, स्ट्राइक रेट एक सौ तेरह का है, औसत तीस की है। फॉर्म की बात करें, वर्ल्ड कप में बहुत अच्छे फॉर्म में थी, पिछले मैच में एक बनाया, मर्जाना कैप्टन को आउट किया था। उससे पहले इकसठ, तिरपन, सड़सठ, नवाद, उन्नीस, तेरह, अठारह, जीरो, फोर्टी टू, पच्चीस, छः। फिर आती है यहाँ पर सोफिया डंकली, एक मैच में इस वेन्यू पे पैंसठ रन है, वो इनिंग्स के बाद इनको टीम से ड्रॉप कर दिया गया था जब इनका DY Patil में मैच हुआ था। तो मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूँ इस मैच में इनको टीम में खिलाया जाएगा। और यहाँ पर ना एनाबेल सदरलैंड की जगह बनेगी ना जॉर्जिया वरेम की। मैं चाह रहा था कि एनाबेल सदरलैंड कंटिन्यू करे, बहुत बढ़िया प्लेयर है, पर आप डंगली के साथ जाना चाहते हो तो आप उनको खिला लो, क्योंकि आप सदरलैंड को खिलाने के मूड में नहीं हो। हरलीन देओल का तीन मैच के अंदर 91 रन है, बैट फर्स्ट 67, चेस के ऊपर चौबीस है, बहुत अच्छे फॉर्म में देखिए पिछले तीन चार मैचेस से, और इंपॉर्टेंट लग रही है तीन मैच से, चार नहीं। गार्डनर की बात करते हैं तो इस वेन्यू के ऊपर कमाल के प्रदर्शन आए हैं, नौ मैच के अंदर दो सौ सत्ताईस रन है, पंद्रह विकेट है, बत्तीस की औसत है। बैट फर्स्ट अट्ठाईस, सत्रह, तैंतीस, सात, फोर्टी टू, सड़सठ, नाबाद, उन्नीस, चेस के ऊपर पंद्रह है। ये वेन्यू को बहुत पसंद करती है एश गार्डनर। बॉल फर्स्ट दो मैच में तीन, बॉल सेकंड सात मैच में बारह विकेट है, एक बार विकेटलेस गई है, और पिछले मैच में डक लेके आ रही है प्लस जीरो विकेट लेके आ रही है। उससे पिछले मैच में उन्नीस रन प्लस तीन विकेट था। तो इसी वेन्यू के ऊपर देखते हैं क्या होता है इस मैच में। सुषमा वर्मा का इस वेन्यू पर एक मैच में पांच रन है, कोई खास टी ट्वेंटी स्टैट्स है नहीं इनके, फॉर्म भी इनका ज़्यादा खास नहीं है, तो यश्तिका भाटिया सीधी पिक हो जाती है वहाँ से कीपिंग में। डी हेमलता का वेन्यू के ऊपर एक मैच में सोलह रन है, ये अच्छा सीजन में खेली है, इक्कीस रन, उनतीस रन, सोलह, पाँच, पिछले मैच में फ्लॉप हुई थी।
किम गार्थ बल्ले से गेंद से दोनों से इंपॉर्टेंट होती है हमेशा। आयरलैंड के लिए क्रिकेट खेलती थी पहले, फिर ऑस्ट्रेलिया के अंदर आ गई, फिर ऑस्ट्रेलिया के लिए खेलती है, अब गुजरात जायंट्स के लिए खेल रही है। तो इस वेन्यू पे दो मैच में जीरो विकेट से दोनों बार बॉल सेकंड किया, बल्ले से तीन रन है। स्नेहा राणा का एक मैच में जीरो विकेट है, बहुत खराब सीजन का जा रहा है। पिछले मैच में कैप्टन होते हुए उन्होंने बॉलिंग नहीं करी, इसका मतलब क्या है, जो कैप्टन इस टीम की स्नेहा राणा बिल्कुल कॉन्फिडेंट नहीं है सीजन के अंदर। तनुजा कन्वर एक मैच के अंदर जीरो विकेट्स है, बॉल सेकंड करते हुए। याद करो जो सीजन का पहला मैच था, पहला विकेट है वुमेन्स प्रीमियर लीग का, इन्हीं के नाम था, यस्तिका भाटिया को आउट किया था कवर्स पे। मानसी जोशी का एक मैच में एक विकेट है, इस वेन्यू पर बॉल सेकंड करते हुए। शबनम शबनम शाकिल अंडर 19 की प्लेयर है, बहुत अच्छा डालती है, इनको 11 में जगह मिली नहीं है। फॉर्म देखो, एक विकेट जीरो विकेट, एक विकेट, एक विकेट, तीन विकेट, एक विकेट, दो विकेट, जीरो विकेट है। एनाबल सदरलैंड का इस वेन्यू पे चार मैचेस में तीन विकेट पंद्रह रन है। शबीना मेघना का एक मैच में आठ रन है, बैटिंग फर्स्ट करते हुए। और भी प्लेयर्स हैं यहाँ पे, जॉर्ज अवरेम जो पिछला मैच खेली थी बाईस रन भी बनाई थी, पर वो मैच विनिंग परफॉर्मेंस नहीं आया इनसे अभी तक। Starting over Gardner, Kim Garth, Tanuja Kanwar, death के अंदर Ash Gardner, Sneh Rana, Kim Garth. अब चलते हैं यहाँ पे पिछले मैच में किसने कौन सा ओवर डाला था। किम गार्थ का पहला तीसरा था, गार्डनर का चौथा था, तनुजा का दूसरा छठवां था, एनाबल सरलैंड पिछला मैच नहीं खेली, स्नेहा राणा ने बॉलिंग नहीं करी, मानसी जोशी का पांचवा सातवां था और जॉर्ज अवरेम का आठवां था। तो भाई जब आठवां ओवर आया और उसकी पहली बॉल डाली गई तभी मैच खत्म हो गया, दिल्ली मैच जीत गई थी वहां पे। चलते हैं यहाँ पे हेली मैथ्यूज की तरफ। इस वेन्यू पर दो मैच में चार विकेट 89 रन है, ये भी टॉप क्लास प्लेयर इस वेन्यू को पसंद करती हैं और मेरे को अभी भी याद है एक मैच में तो इन्होंने यहाँ पे सतहत्तर रन की पारी प्लस तीन विकेट निकाला था, फिर बत्तीस रन तीन wicket last to last match के अंदर और लास्ट मैच में बारह रन प्लस एक विकेट है। तो बड़े ही अच्छे परफॉर्मेंस दिए हेली मैथ्यूज ने, किसी मैच में ज़्यादा निराश नहीं किया है। यष्टिका भाटिया दो मैच में पैंसठ रन है, कीपिंग से बहुत अच्छे पॉइंट्स लेके जा रही है। सेकंड इनिंग्स के अंदर इस वेन्यू पे खेला हुआ है, तेईस और फोर्टी टू है। फॉर्म भी ठीक ठाक रहा है इनका पिछले दो तीन मैच से, twenty three, forty one, forty two. Nat Sciver Brunt सात मैच में एट्टी नाइन की औसत है, दो सौ पचपन रन पाँच विकेट है। बैट फर्स्ट दस पंद्रह, चेस के ऊपर eight sixty eight not out, बारह पचास पचपन नाबाद, पैंतालीस नाबाद है। हर मैच में परफॉर्मेंस दिया है। तो बॉल फर्स्ट पाँच मैच में चार, बॉल सेकंड दो मैच में एक विकेट है। फिर आपको यहाँ पर दिखती है हरमनप्रीत कौर, नौ मैच में दो सौ चौवालीस रन है, एवरेज थर्टी एट का है, अच्छे स्कोर्स करे हुए हैं। फिर आती है मिला खैर, दो मैच में चार विकेट्स हैं, बॉल फर्स्ट किया हर बार, बैटिंग नहीं करी है। यहाँ पे मंजोत कौर का दो मैच में कोई योगदान नहीं है। पूजा का चार मैच में चार विकेट्स है, फोर्टी वन रन बल्ले से हैं, बॉल फर्स्ट तीन मैच में चार, बॉल सेकंड एक मैच में जीरो विकेट है, एक बार विकेटलेस भी गई है यहाँ पे। ईशी वोंग का दो मैच में जीरो विकेट है, दोनों बार बॉल फर्स्ट किया है और दोनों बार विकेटलेस गई है। Saika Ishaque the find of WPL आप कह सकते हो, ये वुमेन्स प्रीमियर लीग की खोज है साइका इशाक। दो मैच में पांच विकेट है, दोनों बार बॉल फर्स्ट किया है सोनी के ऊपर। Highest run highest wicket taker इस सीजन के अंदर पर्पल कैप होल्डर है। चिंतामणि खलिंता का दो मैच में जीरो विकेट्स हैं। हमारे यहाँ काजी को ना बैटिंग मिलती है ना बॉलिंग मिलती है, ग्यारह में ऐसे ही खेल रही है। हीदर ग्राम को ग्यारह में जगह नहीं मिल रही, बहुत बड़ी प्लेयर है, सुपरस्टार प्लेयर है ये। चलते हैं यहाँ पे starting over Issy Wong, Nat Sciver, Saika Ishaque, Hayley Matthews. Death के अंदर पूजा, इशी वोंग, अमला खैर, नेट सीवर ब्रंट। पिछले मैच में किसने कौन सा ओवर डाला था? नेट सीवर ब्रंट की बात करते हैं, पहला, छठवां, तेरहवां, ईशी वोंग का तीसरा, पांचवा, पंद्रहवा, उन्नीसवां, साइका शाक का दूसरा, चौथा, ग्यारहवा, सत्रहवा, अमला खैर का सातवां, नौवां, सोलहवां, बीसवां। पूजा लास्ट मैच नहीं खेली थी, कलिंता ने बारहवां डाला था, हेली मैथ्यूज का आठवां, दसवां, चौदहवां, अठारहवां था। चलते हैं मैचअप्स की तरफ, बहुत इंपॉर्टेंट होता है। तो सोफिया डंकली का मैचअप हेली मैथ्यूज के सामने है, सत्तर बॉल उनहत्तर रन, तीन बार आउट किया, दो बार पहली पारी में। अमेला खैर ने भी इनको तीन बार आउट कर रखा है, आप ध्यान से देखो 42 बॉल के अंदर बत्तीस रन देके और दो बार पहली पारी के अंदर। Laura Wolvaardt versus Amelia Kerr, 133 ball 107 run, चार बार आउट किया है, वरना सबके सामने बहुत अच्छा खेला है, ज़्यादा कोई खास मैचअप मुझे लग नहीं रहा लॉरा वुल्फार्ट का यहाँ पर है। Harleen Deol versus Nat Sciver Brunt, चौबीस बॉल ग्यारह रन, दो बार आउट किया हुआ है। हेली मैथ्यूज ने पांच बॉल में एक रन देके एक बार आउट किया। Ash Gardner versus Harmanpreet Kaur, पच्चीस बॉल अड़तीस रन, तीन बार आउट किया। बार हरमनप्रीत कौर बॉलिंग नहीं करती है इतनी आजकल। हीदर ग्राम ने तीन बार चलता किया, हेली मैथ्यूज ने दो बार चलता किया, अठारह बॉल में पंद्रह रन देके। ईशी वोंग ने दो बॉल में जीरो रन देके दो बार आउट किया। बहुत बड़ा मैचअप है, लास्ट मैच के अंदर भी ईशी वोंग ने स्लिप पे आउट किया था इनको। नेट सीवर ने तीन बार आउट किया, सिक्सटी फोर बॉल में नाइन्टी टू रन देके। पूजा ने चार बार आउट किया है, तेईस बॉल में अठारह रन देके, और तीन बार तो पहली बारी में सोचो, और चार बार आउट किया तेईस बॉल के अंदर एश गार्डनर को पूजा ने। Annabel Sutherland versus Issy Wong, आठ बॉल पांच रन, दो बार आउट किया हुआ है। यष्टिका भाटिया का कोई खास मैचअप नहीं है। हेली मैथ्यूज की बात करें तो गार्डनर के सामने फंसती है, पचास बॉल चालीस रन, तीन बार आउट किया, दो बार पहली पारी के अंदर। सदरलैंड ने भी दो बार चलता किया है, फोर्टी सिक्स बॉल में फोर्टी नाइन रन देके दोनों बार पहली पारी में। Nat Sciver Brunt versus Gardner, पिचहत्तर बॉल इक्यासी रन, दो बार आउट किया है। डॉटिन तो यार मौजूद नहीं है, बहुत बड़ा मिस है टूर्नामेंट के अंदर, अकेले दम पे मैच जीता सकती थी इनको। जॉर्जिया वेयरहम ने चार बार आउट किया, लास्ट टाइम इन्होंने ही चलता किया था, साठ बॉल में फोर्टी सेवन रन देके तीन बार पहली पारी में। Harmanpreet Kaur versus Gardner, 97 ball 154 run, तीन बार आउट किया। सदरलैंड ने 30 बॉल में 23 रन देके तीन बार आउट किया एनाबेल सदरलैंड ने। Melia Kerr versus Gardner, 49 ball 34 run, दो बार आउट किया। वरेम ने भी दो बार आउट किया। हीदर ग्राम की जगह बन नहीं रही, ट्रॉइन की भी जगह नहीं बन रही है यहाँ पे। अब बात करते हैं ऑफ स्पिन और लेग स्पिन को टीम्स कैसा खेली है। लेग स्पिन तो बहुत कम है इस टूर्नामेंट के अंदर, तो मैंने लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स स्पिन का सेक्शन ऐड किया हुआ है। ऑफ स्पिन की बात करते हैं, गुजरात जायंट्स ने चार मैच में छह विकेट गंवाया, मुंबई इंडियंस ने चार मैच में चार विकेट गंवाया है।
और चलते हैं यहाँ पे लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स स्पिनर्स की तरफ। गुजरात जायंट्स बहुत फंसती है, चार मैच में सात विकेट गवा चुकी है, इक्कीस की इनकी औसत है। मुंबई इंडियंस के यहाँ पे चार मैचेस के अंदर चार विकेट गवाया है, औसत छत्तीस की है। तो देख के लग रहा है टैक्टिकल डेटा कि left arm orthodox spinners versus Gujarat Giants बहुत बड़ा मैचअप होगा। साइका इशाक फिर से गेम में आएगी। आप रजिस्टर कर सकते हो। Vision11 के ऊपर क्या फ़ायदा है, आपको यहाँ पे वैरायटी ऑफ फैंटेसी देखने को मिलती है। डेली पचास हज़ार रुपये के गिव अवे होते हैं, पाँच सौ रुपीज़ साइन अप बोनस है। तो do check it, link मैंने नीचे दिया हुआ, आप फ्री में यहाँ पे खेलना स्टार्ट करें, आपका फ़ायदा हो सकता है। तो एंट्री फीस भी आप कंपेयर करके देख लें। कॉमन कैप्टन है मैथ्यूज, यश गार्डनर। बड़ी लीग में बनाओ नेट सीवर मिला खैर को, अलग जाना तो हरमनप्रीत कौर, लॉरा वुल्फार्ट को आप ट्राई कर सकते हो। अपना मिशन है 2023 तक वन मिलियन क्रॉस करना, आपका सहयोग रहा था भाई साहब ये जरूर पूरा हो सकता है। तो अपना सहयोग दिखाएं, घंटी बटन दबाएं, चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को शेयर करें अपने दोस्तों के साथ। अपना मोबाइल ऐप है, वेबसाइट है stats guruji डॉट कॉम, आप जाके स्टैट्स चेक कर सकते हो, रिवाइज कर सकते हो। तो यहाँ पर मैंने कैप्टन हेली मैथ्यूज को किया हुआ, वाइस कैप्टन मेरे पास गार्डनर है। आपके पास यहाँ पे दो ऑप्शंस और रहते हैं, अगर आप ध्यान से देखो नेट स्वीपर में कोई कमी नहीं है, पर मैं यहाँ पे स्पिन एक्सपेक्ट कर रहा हूँ तो इसलिए मैं थोड़ा सा उनको साइड में रख रहा हूँ। ऐसा नहीं है इनमें कोई कमी है, बहुत बढ़िया प्लेयर है इस वेन्यू के ऊपर। 89 की औसत है भाई, 89 किसको बोलते हैं, नब्बे के लगभग औसत है। एम एल खैर भी एक बहुत अच्छी ऑप्शन है मेरे पास, कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी गैलिन दियोल, हरमनप्रीत कौर, लॉरा वुल्फार्ट, यष्टिका भाटिया, ईशी वोंग, शाइका शाह, किम गर्थ को भी लिया हुआ है मैंने यहाँ पर। अब कुछ चेंजेस आपको टीम में करने हैं तो आपको यहाँ पे कीपिंग में तो कुछ छेड़खानी करनी नहीं है, सबसे बेस्ट यष्टिका भाटिया ही है। बैटिंग सेक्शन में चलते हैं तो इस मैच में सोफिया डंकली की जोड़ी आपको साथ लॉरा वुल्फार्ट के साथ दिख सकती है। क्यों मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूँ लॉरा वुल्फार्ट और सोफिया डंकली साथ में ओपन करेगी इस मैच में। हरलीन देओल इंपॉर्टेंट हो जाती है, बहुत अच्छा खेलती है। हरमनप्रीत कौर स्पेशली बैट फर्स्ट वाली कंडीशंस में अच्छा करती है। अगर आपको लगता है मुंबई का टॉप ऑर्डर चेस कर जाएगा इजीली तो फिर आप इनको टीम में ना रखें तो बेटर है। बहुत बार ऐसा किया भी है अपन ने, आप खुद देखो। लॉरा वुल्फार्ट एक बहुत अच्छी पिक है जो अच्छे फॉर्म में भी है और बहुत इंपॉर्टेंट रोल अदा कर सकती है। दो प्लेयर्स को मैं ड्रॉप नहीं करूंगा। फिर यहाँ पे डंकली आपको कॉल रहेगा, सामने साइका इशाक होंगी जो विकेटों को टारगेट करती है तो वो विकेट निकाल सकती है। डीमलता भी अच्छा खेली है वैसे। Hayley Matthews important, Nat Sciver important, Ash Gardner, Amelia Kerr, ये चार तो इंपॉर्टेंट है। किम गार्थ आपका कॉल रहेगा, आप चाहे तो ले सकते हो। स्नेहा राणा भी बहुत अच्छी पिक है, बॉल फर्स्ट के अंदर स्नेहा राणा के साथ आप जा सकते हो क्योंकि जनता इसका नौ सिलेक्शन परसेंटेज पे पहुंच गई है। बहुत अच्छी ऑफ स्पिनर है और कैप्टन है इस टीम की गुजरात जायंट्स की, अच्छा करके जा सकती है बॉल फर्स्ट कंडीशंस के अंदर, जहां पर बॉल पिच में ग्रिप करती है ज़्यादातर। साइका इशाक इंपॉर्टेंट है, ईशी वोंग इंपॉर्टेंट रह सकती है। मैं क्यों बोल रहा हूँ रह सकती है, क्योंकि डिपेंड करता है। डिपेंड कैसे करेगा, अगर यहाँ पे गुजरात जायंट्स वाले बॉलिंग करेगी तो मैं स्नेहा राणा के साथ चले जाऊँगा, जॉर्ज वरेम खेलेगी तो उनके साथ चले जाऊँगा ईशी वोंग के बदले, तो ये मेरा कॉल रहने वाला है। तनुजा कन्वर को एक दो टीम में रोटेट कर सकते हो ग्रैंड लीग्स के अंदर। तो देखते रहिए stats link of the Telegram channel मैंने नीचे दिया हुआ है। चैनल को सब्सक्राइब करें, घंटी बटन दबा दें, वीडियो को जितना हो सके शेयर करें, फैला दें। बेस्ट कंटेंट देने की मैं हमेशा कोशिश करता हूँ, मैं ये नहीं कहूँगा मैं बेस्ट कंटेंट देता हूँ, मैं कहूँगा मैं कोशिश करता हूँ, क्योंकि हर बंदे को सेटिस्फाई करना मुश्किल होता है। अपन अपने आप से सेटिस्फाई हो सकते हैं कि मैंने अपना काम दिल से किया नहीं किया। तो देखते रहिए Stats Guruji, लाइक करें, वीडियो को शेयर करें। See you soon. Telegram channel नीचे दिया हुआ है, शेयर कर दो जाते जाते।